सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं TATA TECHNOLOGIES SHARE के बारे में। अब स्टॉक में हमारे लिए कल के लिए क्या लेवल्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आज के दिन स्टॉक में हमें साढ़े तीन परसेंट का यहाँ पे अप मूव देखने को मिल गया है। यहाँ पे जब पूरी मार्केट में यहाँ पे हर एक स्टॉक में करेक्शन देखने को मिल रही थी, वहीं पे ये स्टॉक आज साढ़े तीन परसेंट ऊपर है। तो यहाँ पे अब स्टॉक के लिए कल के लिए क्या लेवल्स होने वाले हैं वो देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे स्टॉक के लिए एक रेजिस्टेंस था जिसको इसने आज ब्रेक कर दिया है, और ये रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद अब आपको वेट करना है एक रीटेस्ट का। एक यहाँ पे अगर रीटेस्ट हो जाता है वन थाउजेंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ के लेवल का एक बारी रीटेस्ट हो जाता है, यानी ऊपर से स्टॉक अगर थोड़ा सा और नीचे गिर के आता है और इसी एरिया के अराउंड से सपोर्ट लेके ऊपर जाने लगता है, तो हमारे लिए ये बढ़िया बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। बट आप याद रखना कि रीटेस्ट का ज़रूर वेट करना, क्योंकि थोड़ा सा रिस्की हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि क्या है कि ये है अपने रेजिस्टेंस के पास, ठीक है। तो रेजिस्टेंस को एक बारी ये चेक कर ले कि ये सपोर्ट बन गया है या फिर नहीं बन गया है, उसके बाद ही यहाँ पे एंट्री लेना सही रहेगा। और जब ये ब्रेकआउट दे देगा वन थाउजेंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ के लेवल का, तो हमारे लिए जो नियरेस्ट टारगेट निकल के आएगा वो होगा यहाँ पे वन थाउजेंड वन हंड्रेड and forty two rupees का। ये ब्रेक होता है तो फिर उसके बाद हमें यहाँ पे फर्दर वन थाउजेंड वन हंड्रेड and seventy four का लेवल भी देखने को मिलेगा। तो ये दो टारगेट फिलहाल के लिए निकल के आ रहे हैं, वन थाउजेंड वन हंड्रेड फोर्टी टू और वन थाउजेंड वन हंड्रेड and seventy four. ये दो टारगेट्स आपको ध्यान में रखना है। ये दोनों जब निकलते हैं ऊपर की तरफ तो हमें फर्दर अप मूव देखने को मिलेगा। और डाउन साइड की पॉसिबिलिटी स्टॉक में तभी बनेगी जब ये वन थाउजेंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ के लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक करता है। अगर यहाँ पे कल के दिन हमें इस टाइप की कैंडल दिखती है, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। अगर देखो कल के दिन में अगर यहाँ पे हमें इस टाइप की कैंडल क्लोज होती हुई देखने को मिलती है, यानी ये रिजेक्शन की कैंडल होगी, और यहाँ पे अगर ऐसी कैंडल एग्जैक्टली ऐसी बनती है तो हमें समझ आ जाएगा कि यहाँ पे ये रिजेक्शन ले चुका है इस, इस प्राइस का, और यहाँ पे अब स्टॉक थोड़ा फॉल कर सकता है और उसके लिए नियरेस्ट जो हमारा टारगेट निकल के आएगा वो होगा हमारा यहाँ पे, अ, वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ का। ये हमारे लिए नियरेस्ट टारगेट होगा अगर यहाँ पे रिजेक्शन मिलता है तो। क्या तो मैं आपको सारे लेवल साथ के साथ बताता जाता हूँ ताकि आपको दोनों साइड का व्यू क्लियर रहे कि अगर किस साइड का भी मूव आएगा तो हमारे लिए नियरेस्ट टारगेट वगैरह क्या रहेगा, या चाहे अप साइड में चाहे डाउन साइड में। तो इन लेवल्स का ध्यान रख के आप ट्रेड करोगे तो आपको ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगी। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। किसी भी और स्टॉक को लेके कोई भी क्वेरी है तो मेरे को आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।